नमस्कार शिक्षार्थियों, NIOS के स्टूडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम भारतीय दर्शन के कोड संख्या तीन सौ सैंतालीस के पुस्तक दो, पाठ चौदह, Adhyashkaran vichar के भाग दो पर चर्चा करने जा रहे हैं। अभी तक हमने जाना कि अध्यास जो है उसकी प्रक्रिया क्या है, ज्ञान की प्रक्रिया क्या है। अब हम जानने चाह रहे हैं अध्यास के सिद्धांत कौन-कौन से हैं। तो चलिए हम पहले अध्यास के सिद्धांतों पर ही चर्चा करते हैं। भ्रम का जो सिद्धांत है उसको भारतीय दर्शन में कहते हैं ख्यातिवाद। ख्याति का मतलब होता है, ख्याति कहते हैं ज्ञान को, परंतु यह कालांतर में भ्रम के रूप में रूढ़ हो गया, इसलिए हम इसको ख्याति को भ्रम ही कहने लग गए और भारतीय दर्शन में भ्रम के सिद्धांत को ख्यातिवाद कहा जाने लगा। भारतीय दर्शन में वैसे तो ख्याति के अनेक सिद्धांत हैं, पर आचार्य शंकर ने समस्त सिद्धांतों का समावेश पांच प्रकार के भ्रम के सिद्धांतों में कर दिया, जिसका नाम है पंचख्याति। पंचख्याति कौन-कौन सी हैं? आत्मख्याति, रसत्ख्याति, अख्याति ख्यातिरन्यथा तथा अनिर्वचनीय ख्याति रेतत् ख्याति पंचकम। अर्थात ये पांच प्रकार की एतत् ख्याति पंचकम, यह पांच प्रकार की ख्याति है, अर्थात पांच प्रकार के भ्रम के सिद्धांत हैं। कौन-कौन से हैं? आत्मख्याति, विज्ञानवादी बौद्धों का यह मत है। दूसरा है असत्ख्याति, यह शून्यवादी बौद्धों का मत है। तीसरा है अख्यातिवाद, जो प्रभाकर मीमांसकों का मत है। चौथा है अन्यथा ख्याति, जो न्याय तथा भट्ट मीमांसकों का मत है। और पांचवा है अनिर्वचनीय ख्याति, जो स्वयं अद्वैत वेदांत का ही सिद्धांत है। इस प्रकार समस्त भ्रम के सिद्धांतों को आचार्य शंकर ने पंचख्याति में इस प्रकार यहाँ प्रस्तुत किया है। आत्मख्याति, असत्ख्याति, अख्याति, अन्यथा और अनिर्वचनीय ख्याति। सबसे पहले हम आत्मख्याति पर चर्चा करते हैं। आत्म संबंधी भ्रम का सिद्धांत। आचार्य शंकर ने बताया है, तम केचित अन्यत्र अन्य धर्माध्यास इति वदन्ति। अर्थात वो जो अध्यास है, वो जो भ्रम का सिद्धांत है, उसको कुछ लोग तम केचित अन्यत्र अन्य धर्माध्यास है, अर्थात अन्य वस्तु में अन्य के लक्षणों का अध्यास ही कहते हैं। तो यहाँ पर इस चीज को लेकर के दो ख्याति के सिद्धांत चल पड़े हैं। अन्य वस्तु का अन्य वस्तु के रूप में भ्रम, अन्य वस्तु का अन्य वस्तु के धर्मों के रूप में अभिव्यक्तिकरण जो है, वो जो ब्रह्म का सिद्धांत है, ये दो रूपों में यहाँ निरूपित है, आत्मख्याति और असतख्याति। आत्मख्याति जो है, वो विज्ञानवादी बौद्धों का मत है और असतख्याति जो है, वो शून्यवादी बौद्धों का मत है। आत्मख्याति पर हम चर्चा करते हैं। यह विज्ञानवादी बौद्धों का मत है। आत्मा शब्द यहाँ पर विज्ञान का विज्ञान का अर्थ है। विज्ञान का अर्थ होता है बुद्धि। बौद्ध विज्ञानवाद के अनुसार विज्ञान या विज्ञप्ति के अतिरिक्त बाह्य पदार्थ है ही नहीं। हम जो भी कुछ देखते हैं, वे सब चित्त मात्र हैं, अर्थात बाह्य रूप में असत हैं। विज्ञानवादी इसीलिए आत्मख्यातिवादी कहलाते हैं। यहाँ पर क्या होता है? अन्यत्र अन्य धर्माध्यास है, अर्थात बुद्धि जो है, आपका जो माइंड है, वही बाह्य पदार्थों के रूप में अभिव्यक्त हो रहा है। बाह्य कोई वस्तु है ही नहीं, सब कुछ आपके अंदर है। आपका माइंड, वो कहते हैं ना, जैसी दृष्टि वैसी सृष्टि, जैसा आपका माइंड है वैसा ही सब कुछ है। बुद्धि जो है वो रजत के रूप में व्यक्त होती है, यानी आपका this world is nothing but it is the projection of your mind, कि आपका जो माइंड है वही जाकर के ब्रह्म के रूप में अभिव्यक्त हो रहा है। यानी जब जब आपने सुक्ति को देखा तो जो रजत आ रहा है वो आपके माइंड की देन है, ना तो सुक्ति है ना रजत है, बस आपकी जो बुद्धि है वही सुक्ति और रजत दोनों के रूप में आ रही है। पर ऐसा संभव नहीं है कि आपको जब भूख लग रही है तब फिर आपको अपने मस्तिष्क में ही सोच लेना चाहिए कि एप्पल मुझे खानी है, पर ऐसा पॉसिबल नहीं है। इसलिए आत्मख्याति का भी खंडन हुआ है। दूसरा है असतख्याति। यह शून्यवादी माध्यमिक बौद्धों का सिद्धांत है जो असतख्याति कहलाता है। असत का असत के रूप में भाषित होने के कारण यह सिद्धांत असतख्याति कहलाता है। जैसे रस्सी जब सर्प के रूप में भाषित होती है तो असत रस्सी ही असत सर्प के रूप में भाषित होती है। यहाँ रस्सी इसलिए असत है क्योंकि शून्यवादी माध्यमिक दृश्य प्रपंच को एवं विज्ञान को असत कहते हैं। शून्यवादी के अनुसार ज्ञेय, ज्ञाता और ज्ञान तीनों ही असत है, क्योंकि एकमात्र जो सत तत्व है वह शून्य है और वह चतुष्कोटि विनिर्मुक्त है। न सत है, न असत है, न उभयात्मक है, न ही अनुभयात्मक है। कहने का मतलब यह है, ये कहते हैं कि असत वस्तु ही असत वस्तु के रूप में भाषित होती है, इसलिए इसको हम कहते हैं असत ख्याति। माध्यमिक जो शून्यवाद हैं, यहाँ केवल एक ही वस्तु की सत्ता मानी है, वो है शून्य। इसके अतिरिक्त समस्त वस्तु जो है वो असत है। चतुष्कोटि विनिर्मुक्तम तत्व माध्यमिको विदु, कि चतुष्कोटि विनिर्मुक्त केवल जो शून्य है उसी की सत्ता यहाँ पर मानी गई है, उसके अतिरिक्त समस्त वस्तुएं असत है। यानी जब आपने रस्सी को देखकर सर्प का जो आपको भ्रम हो रहा है, वहां न तो रस्सी है न सर्प है, असत रस्सी ही असत सर्प के रूप में बाधित भाषित हो रही है। यहाँ एक समस्या है कि असत वस्तु जो है वो कभी भाषित हो ही नहीं सकती। उदाहरण के लिए यदि आप रस्सी को असत कह रहे हैं तो फिर रस्सी से आप प्रयोजन कैसे लेंगे? आपको यदि कुएं से जल निकालना है तो आपको रस्सी का प्रयोग करना पड़ेगा। आप ये नहीं कह सकते कि रस्सी जो है नितांत असत है।
इस दृष्टि से भी इसकी आलोचना हुई है कि असत वस्तु तो कभी भाषित हो ही नहीं सकती। ना सतो विद्यते भाव, ना भाव विद्यते सत है कि असत वस्तु का कभी भाव नहीं होता और सत वस्तु का कभी अभाव नहीं होता। इसीलिए इस सिद्धांत की भी काफ़ी आलोचना हुई है। अब आती है अख्यातिवाद। आचार्य शंकर ने कहा है, यत्र यदध्यास तद्विवेकाग्रह निबंधनो भ्रम इति। अर्थात जिस वस्तु में जिस वस्तु का भ्रम या अध्यास है, उन दोनों वस्तुओं में जो परस्पर भेद है, उसका ग्रहण न करना ही भ्रम है। भेद के अग्रहण के कारण ही इसको कहा है तद विवेकाग्रह निबंधनो भ्रम। अर्थात दोनों वस्तुओं के भेद को भूलकर इदम रजतम दोनों को मिलाकर भाषा का व्यवहार करना यही भ्रम है। यानी यह जो सिद्धांत है ख्यातिवाद, यह प्रभाकर मीमांसकों का सिद्धांत है। इस सिद्धांत के अनुसार जैसे आपने रस्सी को अंधकार में देखा और आपने सर्प समझ लिया तो आप क्या करते हो कि जो रस्सी और जो सर्प के मध्य जो भेद है, यानी रस्सी तो जड़ है और सर्प चेतन है, एक तो जो है वो निर्जीव एलिमेंट है और एक सजीव एलिमेंट है, आप इन दोनों के भेद को करना भूल जाते हो। तो यह जो भेद करना भूलना है, इसी के कारण भ्रम होता है। यत्र यदध्यास है, जिस वस्तु में जिस वस्तु का अध्यास है, तद विवेकाग्रह विवेकाग्रह उन दोनों के भेद को ग्रहण न करना ही अध्यास या भ्रम है। यह प्रभाकर मीमांसकों का सिद्धांत है। अब आइए आप अन्यथा ख्याति। अन्यथा ख्याति जो है वो न्याय तथा भाट मीमांसकों का मत है। अध्यास भाष्य में कहा है कि यत्र यदध्यासस्तस्य विपरीत धर्मत्व कल्पना आचक्षते। अर्थात भामतीकार ने इसका अर्थ कहा है कि यत्र अर्थात जहाँ शुक्ति रूपी आधार में जिस रजत का अध्यास होता है, उस शुक्ति के विपरीत धर्म की कल्पना करना ही अध्यास है। कहने का मतलब क्या है? कहने का मतलब है कि जिस वस्तु में जिस वस्तु का अध्यास है, उसके विपरीत धर्मों की आप कल्पना शुरू कर देते हो। उदाहरण के लिए आपने सुक्ति को देखा और सुक्ति को देख करके आपने रजत का भ्रम कर लिया। अब यहाँ पर क्या है कि सुक्ति में रजत का भ्रम हो रहा है तो जो रजत है, जो चांदी है, वो सीप के बिल्कुल विपरीत है और उसका जो भ्रम आपको हो रहा है, उसके रजत के जो भ्रम है, चांदी के जो धर्म है, वो शुक्ति के धर्मों से पृथक है। इसी प्रकार आपने जैसे अंधकार में रस्सी को देखा और रस्सी को आपने सर्प समझ लिया, सर्प का आपको भ्रम हो गया, तो आपने क्या किया कि रस्सी के जो धर्म है, जड़ता, उसके विपरीत सर्प जो है, चेतनता, इसका जो आपको भ्रम हो रहा है, यही वो करें अध्यास है। और यह जो मत है, यह न्याय तथा भट्ट मीमांसकों का मत है। अब जो सबसे प्रामाणिक जो सिद्धांत माना जाता है ख्यातिवाद में, वो है अनिर्वचनीय ख्यातिवाद। यह अद्वैत वेदांत का मत है। ये कहता है अन्यस्य अन्य धर्मावभासता, अर्थात अन्य वस्तु का जो वस्तु वह नहीं है, उसका उस वस्तु के रूप में अवभास। जैसे शुक्ति रजत नहीं है, शुक्ति चांदी नहीं है, सीप चांदी नहीं है, पर चांदी के रूप में जो वो हो रहा है, चांदी के रूप में जो बाधित ज्ञान है उसका, वो अनिर्वचनीय ख्याति है। आत्मतत्व न ज्ञाता है, न करता है, न भोगता है, वही जीव के रूप में ज्ञाता, कर्ता और भोक्ता के रूप में अभिव्यक्त हो रहा है, तो यह जो है, यह अनिर्वचनीय ख्याति है। अब इसको अनिर्वचनीय क्यों कहते हैं? इसको हम ब्रह्म भी कह सकते थे, पर हम इसको अनिर्वचनीय क्यों कहते हैं? इसको अनिर्वचनीय इसलिए कह रहे हैं कि इसका निर्वचन न तो सत के रूप में कहा जा सकता है, न असत के रूप में कहा जा सकता है। कहने का अभिप्राय क्या है? कहने का अभिप्राय यह है कि जब हमको किसी भी वस्तु का कथन करना हो तो या तो हम उसका कथन सत वस्तु के रूप में करते हैं या असत वस्तु के रूप में करते हैं। उदाहरण के लिए जैसे ये कप है, अब यह जो कप है इसका हम सत वस्तु के रूप में कथन करेंगे, यहाँ एक सत, यहाँ एक कप रखा हुआ है, ठीक है। और या फिर मैं कहूँ कि आकाश पुष्प, आकाश का कमल, अब क्या आकाश के कमल, कमल जो है वो कोई वस्तु है, असत है, तो उसका भी कथन नहीं किया जा सकता। तो उसका तो कथन दो ही प्रकार से हो रहा है यहाँ, एक तो सत वस्तु के रूप में और एक असत वस्तु के रूप में। पर ऐसी वस्तु जो न तो सत हो न असत हो, तो उसका वर्णन कैसे करोगे आप? क्योंकि यदि आप ये कहते हो कि आपने अंधकार में रस्सी को देख करके सर्प का भ्रम हुआ आपको, तो आप यदि यह कहते हो कि यह सर्प जो है ना, यह सत है, यानी इसकी सत्ता है, सर्प की सत्ता है, तो सर्प की सत्ता इसलिए नहीं मान सकते हो क्योंकि जब आप रस्सी को पकड़ोगे तब सर्प की जो सत्ता है उसका नाश हो जाएगा, इसलिए उसको सत नहीं कह सकते। और आप ये भी नहीं कह सकते हो कि नहीं साहब ये तो जो सर्प है ये तो असत है, ये इससे कुछ नहीं हो सकता, ऐसा नहीं कह सकते हो आप, क्योंकि वो आपके अंदर भय को उत्पन्न कर रहा है, वो आपके अंदर आपके बीपी को बढ़ा रहा है, आपको डर लग रहा है, इसलिए उसको बिल्कुल असत नहीं कह सकते। तो सत चेत न बाध्यत है, यदि वो सत है तो कभी बाधित नहीं होनी चाहिए, असत चेत न प्रतीयत है, और यदि वह असत है तो फिर वह प्रतीत नहीं होनी चाहिए। इसीलिए रस्सी में जो विद्यमान सर्प है, रजत में सीप में जो विद्यमान चांदी है, ये कैसी वस्तु है? अनिर्वचनीय वस्तु है, क्योंकि न तो ये सत है ना ही असत है, इसलिए इसको अनिर्वचनीय कहा गया है। अर्थात it can not be described through words. अब अध्यास का कारण क्या है? अद्वैत वेदांत में अध्यास के तीन कारण बताए गए हैं। एक है अविद्या, दूसरा है भेदाग्रह, जो प्रमुख कारण है। अविद्या ही अध्यास का प्रमुख कारण है, क्योंकि यदि अज्ञान ना हो तो ब्रह्म होगा ही नहीं। ब्रह्मज्ञानी को कभी ब्रह्म नहीं होता। ब्रह्मज्ञानी के समक्ष यदि आप ब्रह्म उत्पन्न करना चाह रहे हो तो वो आपको देखकर मुस्कुराएंगे। महात्मा बुद्ध को, महावीर स्वामी को इत्यादि जो संत हैं, आचार्य शंकर को, जब इनको, इनको हम देखते हैं तो ये चूंकि ब्रह्मज्ञानी है, आत्मज्ञानी है, इसलिए इनको कोई भी वस्तु मोहित नहीं कर सकती। इसलिए अज्ञान को उत्पन्न करने के लिए, अध्यास को उत्पन्न करने के लिए, ब्रह्म को उत्पन्न करने के लिए अविद्या का होना तो अत्यावश्यक है। साथ ही भेदाग्रह है, दूसरा जो कारण है वो है भेदाग्रह। और तीसरा जो कारण है वो है प्रमातृ दोष, सादृश्य ज्ञान और पूर्वानुभूत संस्कार, जो वेदांत परिभाषाकार का मत है। पहले हम चलते हैं अविद्या।
अध्यास का मूल कारण अविद्या है। आचार्य शंकर ने अध्यास भाष्य में कहा है, मिथ्या ज्ञान निमित्त है, मिथ्या च तद अज्ञानम मिथ्या अज्ञानम, अर्थात मिथ्या ज्ञान ही जिसका निमित्त कारण है। सत्यानृते मिथुनीकृत्य अहमिदम ममेदमिति नैसर्गिकोयम लोक व्यवहार है, कि यह लोक व्यवहार नैसर्गिक है, अर्थात अनंत काल से चला आ रहा है। कैसे चला रहा है? अहम इदम ममेदम, कि मैं जीव हूँ और यह शरीर मेरा है और इस शरीर के जो नातेदार हैं, पुत्र पत्नी इत्यादि, ये मेरे हैं। इस प्रकार से यह व्यवहार अनादिकाल से चला आ रहा है। सत्यानृते मिथुनीकृत्य अर्थात सत्य वस्तु, सत्य वस्तु क्या है? आत्मतत्व, और अनृत अर्थात असत्य वस्तु अर्थात क्या? मन बुद्धि चित्त अहंकार अंतःकरण देह इंद्रिय जगत इत्यादि को दोनों को मिला करके यह चलता है। और जो कैसा है? मिथ्या ज्ञान निमित्त है। मिथ्या अज्ञानम, मिथ्या च तद अज्ञानम मिथ्या ज्ञानम, अर्थात ऐसा अज्ञान जो मिथ्या है, उस मिथ्या अज्ञान को, अविद्या को आधार बना करके ही जो है ना यह संसार चलता है। तो अध्यास का प्रमुख कारण जो है वो अविद्या है। पंचपादिकाकार कहते हैं मिथ्या च तद अज्ञानम मिथ्या ज्ञानम मिथ्येति अनिर्वचनीयता उच्यते, अज्ञानमिति च जड़ात्मिका अविद्या शक्ति ज्ञान पर्युदासेन उच्यते तन्निमित्तः तदुपादान इत्यर्थ है। कहने का आशय है कि जो अध्यास है उसका कारण अविद्या है, और वह अविद्या क्या है? मिथ्या है। मिथ्या किसको कहते हैं? मिथ्या which can not be describe through words, which is both सत एंड असत, जो दोनों है, सत भी है और असत भी है। सद असद विलक्षणत्व मिथ्यात्व, कि जो सत और असत से विलक्षण हो उसको मिथ्या कहते हैं। अभी हमने कहा था कि आप यह नहीं कह सकते कि जो रस्सी को देखकर सर्प का भ्रम हो रहा है, तो जो सर्प है उसको आप ये नहीं कह सकते हो कि ये तो असत है, इससे तो कुछ हो ही नहीं सकता। नहीं, हम डरते हैं इसलिए हम उसको असत नहीं कह सकते। और आप ये भी नहीं कह सकते हो कि ये तो परमानेंट है, बिल्कुल सत है ये तो। ऐसा इसलिए नहीं कह सकते हो क्योंकि जब लाइट आ जाएगी और आपको पता लग जाएगा ये तो रस्सी है, सर्प नहीं है, तो उसका बाद हो जाएगा, इसलिए ना तो वो सत्य है ना असत है। That is why it is मिथ्या। मिथ्या का मतलब which is both real and unreal, सत असत विलक्षणत्व मिथ्यात्व। तो ऐसी अविद्या जो है ना मिथ्या है ना, यह जो मिथ्या अज्ञान है यही अध्यास का कारण है। दूसरा जो है वो है भेदाग्रह। देखिए आत्म तत्व तो चेतन है और अनात्म तत्व अर्थात देह इंद्रिय अंतःकरण जगत यह जड़ है। इन दोनों को मिलाने से ही अध्यास होता है, इन दोनों को आधार बना करके ही अध्यास बनता है। तो हमको क्या है, हमको इन दोनों के भेद का ग्रहण नहीं होता, हमको यह पता नहीं लगता कि यह जो शरीर है यह जड़ है। तो इस जो देह है इसके नातों में हमें नहीं पड़ना चाहिए, अहमता और ममता हमको नहीं रखनी चाहिए, इस भेद का ज्ञान हमको नहीं है। आत्मतत्व और अनात्म तत्व अर्थात देह के मध्य जो भेद है उसका ज्ञान हमें नहीं है, इस कारण से ही हमको अध्यास होता है।
सर्प जो है वो चेतन है और रस्सी जो है वो जड़ है, पर फिर भी आपको रस्सी को देखकर जड़, सर्प का भ्रम होता है। अंधकार में आप समझ लेते हो, अरे यह तो सर्प है, और डरना शुरू कर देते हो। क्यों? क्योंकि दोनों के मध्य आपको भेद का ग्रहण नहीं है। आप समुद्र तट पर जा रहे हो और आपने सीप को देखकर चांदी का भ्रम कर लिया और उसको उठाकर बड़ा खुश हो रहे हो, तब बाद में पता लगा अरे यह तो चांदी है ही नहीं, यह तो सीप है। तो जो चांदी और सीप के मध्य जो भेद है उसका ग्रहण आपको नहीं हुआ। भेदाग्रह, भेद का ग्रहण नहीं होना, यह भी एक प्रकार का इसका कारण है। अध्यासो भेदाग्रहण व्याप्त है। भामतीकार कहते हैं कि अध्यास जो है वो भेद के ग्रहण नहीं होने से व्याप्त है। तो वेदांत परिभाषाकार का भी मत है कि तीन जो कारण है वो भी अध्यास के कारण है। एक तो है प्रमात्र दोष, दूसरा है सादृश्य ज्ञान और तीसरा है पूर्वानुभूत संस्कार। तो जो प्रमात्र दोष है, कहने का मतलब है कि हमने आपको बताया था कि आपने जब समुद्र तट पर आप जा रहे हो और आपने सीप को जब देखा तो सबसे पहले तो आपकी आंख में दोष था, उसको हमने कहा काच कामलादि दोष, क्योंकि यदि आपकी आंख बिल्कुल परफेक्ट है, आपकी आंख को छह बाई छह बिल्कुल दिख रहा है, सिक्स बाई सिक्स आपको बिल्कुल विजिबल है, तो आपको ऐसा कभी नहीं होगा कि सीप को देखकर आपको भ्रम होगा। तो प्रमातृ दोष, प्रमाता का दोष, आंख संबंधी दोष जो है वो भी अध्यास का कारण है। दूसरा कारण होता है सादृश्य ज्ञान, अर्थात सीप और रजत में चाकचिक्यादि सादृश्य है, दोनों चमकीले हैं, तभी तो हो रहा है ना भाई। सर्प जो है वो भी लटकता हुआ रहता है, रस्सी के समान ही होता है वो। एक अंतर उनमें यह होता है कि एक जड़ होता है, चेतन होता है, पर वो दोनों समान होते हैं, इसीलिए सादृश्य ज्ञान भी अध्यास का कारण है। और तीसरा है पूर्वानुभूत संस्कार, कि पहले देखे गए रजत का अविद्या के माध्यम से संस्कार जागृत करना और रजत के रूप में रूप में प्रकट होना। यहाँ पर अविद्या का बड़ा रोल होता है कि आपने अनादिकाल से उस संस्कार को संजो रखा है कि आपने चांदी भी देखी हुई है, उसका संस्कार आपके अंदर विद्यमान है। मान लो कोई ऐसा व्यक्ति जिसने कभी चांदी देखी ही नहीं हो, तो उसको सीप को देखकर कभी चांदी का भ्रम होगा ही नहीं, क्योंकि उसने चांदी कभी देखी नहीं। या ऐसा व्यक्ति जिसने कभी सर्प देखा ही नहीं हो, एक बालक जिसने कभी सर्प देखा ही नहीं हो, तो वो रस्सी को देखकर कभी नहीं डरेगा, क्योंकि उसने सर्प देखा ही नहीं, तो वो किसके साथ उसकी सिमिलरिटी करेगा। उसी प्रकार से जन्म जन्मों से यह जीव अपने आप को ज्ञाता करता और भोक्ता समझ रखा है। वो इस संसार की वासना में इतना लिप्त हो चुका है कि उसको ये पता ही नहीं है कि भाई मैं तो विशुद्ध आत्मतत्व हूँ, मैं तो ब्रह्म हूँ, पर वो इस जगत के इस सांसारिक प्रपंच में उलझ जाता है। तो यह जो है पूर्वानुभूत जो संस्कार है, अनेक अनेक जन्मों से मैं अपने आप को ज्ञाता करता भोक्ता समझ रखा हूँ, इस संसार के इस देह के नातों को अपना मान चुका हूँ, तो यह वासना इतनी जल्दी जाने वाली नहीं, क्योंकि पूर्वानुभूत संस्कार है। तो ये जो तीन कारण हैं ये भी अध्यास के कारण माने गए हैं। अब हम आते हैं कार्य कारण सिद्धांत पर कि वेदांत में जो कार्य कारण सिद्धांत है वो कितने प्रकार के हैं। वेदांत में कार्य कारण के दो सिद्धांत हैं, एक है परिणामवाद और एक है विवर्तवाद। परिणाम किसको कहते हैं? सतत्वतो अन्यथा प्रथा विकार इत्युदीरित है, अर्थात तत्व सहित अन्य वस्तु में जो परिवर्तन है उसको हम कहते हैं विकार।
उदाहरण के लिए दूध से दही का बनना। जब तो दही में दूध का अंश विद्यमान है, बिना दूध के दही नहीं बन सकता, लकड़ी से दही नहीं बन सकता। क्यों? क्योंकि दही में किसका अंश विद्यमान है? दूध का अंश विद्यमान है। तो दूध से दही का जो परिवर्तन है, ये परिवर्तन जो है, ये कहलाता है विकार, ये परिवर्तन कहलाता है परिणाम। और इसमें अद्वैत सिद्धि में कहा गया है समसत्ताक कार्यापत्ति ही, अर्थात जो दोनों कार्य और कारण है उनकी समान सत्ता है। दूध जो है वो भी विकारी है और दही जो है वो भी विकारी है, अर्थात दोनों ही नष्ट होने वाले हैं। ठीक है, एक नित्य एक अनित्य ऐसा नहीं, दोनों ही नष्ट होने वाले हैं। तो यह जो परिणामवाद है यह भी दो प्रकार से भारतीय दर्शन में कहा गया है। एक है प्रकृति परिणामवाद, अर्थात यह जो संसार है वो प्रकृति से उत्पन्न हुआ है, वह माया से उत्पन्न हुआ, तो यह जो है यह है प्रकृति परिणामवाद, सांख्य का मत है। दूसरा है ब्रह्म परिणामवाद, कि यह संसार जो है वो ब्रह्म का परिणाम है, ब्रह्म का विकार है। वैष्णव वेदांती जो है, अद्वैत वेदांतियों के अतिरिक्त वो ब्रह्म परिणामवाद को मानते हैं। हमने आपको बताया था कि वेदांत जो है वो वस्तुतः चार रूपों में मुख्य रूप से विभक्त है। एक है अद्वैत वेदांत, एक है विशिष्टाद्वैत वेदांत, एक है द्वैताद्वैत वेदांत और एक है शुद्धाद्वैत वेदांत। तो अद्वैत वेदांत के अतिरिक्त जो विशिष्टाद्वैत है, द्वैताद्वैत है और शुद्धाद्वैत है, ये ब्रह्म परिणामवाद को मानते हैं। ये यह मानते हैं कि जो यह संसार है वो ब्रह्म का परिणाम है। जैसे दही जो है वो दूध से बना है, जैसे वृक्ष से लकड़ी बनी है, उस प्रकार से यह परिणाम है। अब अद्वैत वेदांत में परिणाम और विवर्त का क्या उपयोग है? अद्वैत वेदांत में जो जगत है वो परिणाम भी है और विवर्त भी है। जगत ब्रह्म का विवर्त है और माया का परिणाम है। अद्वैत वेदांत में अध्यास और जो ब्रह्म है वो भी परिणाम और विवर्त दोनों है। कैसे है? शुक्ति में जो रजत का भ्रम होता है तो यहाँ पर रजत जो है वो चैतन्य का विवर्त है और अविद्या का परिणाम है। कहने का आशय क्या है कि अद्वैत वेदांत में जब हम जगत कहते हैं तो जो उदाहरण था इसमें वो था यथोर्ण नाभि सृजते गृह्यते च यथा पृथिव्याम औषधय संभवन्ति यथा सतह पुरुषात केशलोमानी तथा अक्षरात संभवती है विश्वम, कि जो मकड़ी है वो जाले के प्रति, उसको जाला बनाने के लिए किसी अन्य वस्तु को बाहर से लाने की आवश्यकता नहीं है, वो अपने लार्वे से ही जाले का निर्माण करती है। तो इस दृष्टि से वो उपादान कारण बन जाती है, इस दृष्टि से जाले के प्रति परिणाम हो रहा है। ठीक है, क्यों? क्योंकि तत्व सहित परिवर्तन हो रहा है। और दूसरा, मकड़ी जो जीवित है उसमें जो चेतना है उसके माध्यम से वही उस जाले को बुन रही है, तो वो उसका निमित्त कारण हो गया, तो वो उसका विवर्त हो गया। तो वैसे ही जो जगत है वो ब्रह्म का क्या है? परिणाम है। ब्रह्म का परिणाम कैसे है? माया के माध्यम से, माया की दृष्टि से परिणाम है, क्योंकि माया ही उसके लिए मटेरियल उपलब्ध करा रही है। और माया क्या है? ब्रह्म की शक्ति है, दोनों में भेद नहीं है।
दूसरा, ईश्वर अपनी ब्रह्म माया के माध्यम से ईश्वर बनकर के इस जगत का विवर्त करता है। तो जो विवर्त किसको कहते हैं? विषम सत्ता का कार्यापत्ति ही, अर्थात दोनों में विवर्त है, दोनों में भेद है। जैसे रस्सी जो है वो सर्प को, सर्प के रूप में उद्भासित होती है, तो चूंकि सर्प रस्सी नहीं है, तो यह जो अतत्वरहित जो परिवर्तन है इसको हम कहते हैं विवर्त। ब्रह्म में भी परिणाम और विवर्त का उपयोग अद्वैत वेदांत में देखने को मिलता है कि सुक्ति में जब रजत का भ्रम होता है तो रजत जो है वो चैतन्य का विवर्त है और अविद्या का परिणाम है। अभी हमने ये बताया था कि आपको कि किस प्रकार जो है अध्यास जो है उसका कारण क्या है और इन कारणों में पंचख्याति क्या है। यह भी बताया कि परिणामवाद क्या है, विवर्तवाद क्या है, अद्वैत वेदांत में विवर्तवाद को किस प्रकार से उपयोग किया गया है, परिणामवाद को किस प्रकार से उपयोग किया गया है, कौन से दर्शन ब्रह्म परिणामवाद को मानते हैं, कौन सा दर्शन प्रकृति परिणामवाद को मानता है। आशा करता हूं कि अध्यास के उपादान विचार को आप सभी शिक्षार्थी भली प्रकार समझ गए होंगे। इसी आशा के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।